राधे राधे सभी को। आज मैं बनाने जा रही हूँ किचन से डिस्कार्ड किए गए कंटेनर से Planterbasket. Planterbasket से हमारे plant और भी ब्यूटीफुल लगते हैं। इसके लिए मैंने दो प्रकार की रोप ली है यहाँ पर। अब मैं क्या करूँगी, अभी हमारे इन कंटेनर के ढक्कन का कोई भी यूज नहीं आना है तो मैं उनको हटा दूंगी। मैंने यहाँ कपड़े की स्ट्रिप काटी है। मैंने यहाँ पर दोनों कंटेनर के मेजरमेंट के हिसाब से कपड़े की स्ट्रिप काटी है। छोटे कंटेनर के हिसाब से छोटी स्ट्रिप काटी है और बड़े कंटेनर के हिसाब से बड़ी स्ट्रिप काटी है। तो देखिए मेरा मेजरमेंट इस प्रकार से है। मैं कपड़े को बॉटम में से एक या डेढ़ इंच फोल्ड कर दूंगी और वही एक एक या डेढ़ इंच कपड़ा बाहर की तरफ फोल्ड कर दूंगी। हमें इस प्रकार से लेंथ की स्ट्रिप कपड़े की काट लेनी है। आप कपड़े की जगह पर जूट बोरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो हमारी गेहूं की बोरियां होती हैं आप उनका भी यूज कर सकते हैं और उनकी पतली पतली स्ट्रिप काट सकते हैं कपड़े के जैसी। तो मैंने यहाँ पर देखिए इन स्ट्रिप को किस प्रकार से पेस्ट किया है इस कंटेनर में। तो देखिए मैंने यहाँ ग्लू गन की सहायता से कपड़े को वही एक या डेढ़ इंच बाहर की तरफ फोल्ड कर दिया है और उसको ग्लू गन की सहायता से अच्छे से पेस्ट कर दिया है। मैं इसी प्रकार से सभी स्ट्रिप को इसके अंदर पेस्ट कर लूँगी। मैंने बड़े कंटेनर के अंदर फोर स्ट्रिप पेस्ट की है और छोटे में थ्री कपड़े की स्ट्रिप पेस्ट की है। तो मैं इसी प्रकार पेस्ट करते हुए इसको अंदर से भी ग्लू गन की सहायता से पेस्ट कर दूंगी और बाहर से भी। तो इस प्रकार मेरे दोनों कंटेनर रेडी हो चुके हैं। देखिए अब मैं क्या करूंगी, इसके चारों तरफ हमें लगानी है रोप। तो मैं यहाँ पर पहले ब्लू रोप लूंगी और उसकी लेयर नीचे से स्टार्ट करूंगी। आप चाहें तो किसी भी प्रकार की रोप इसमें यूज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ब्लू और ब्राउन रोप का यूज किया है। मैं बॉटम की साइड ब्लू रोप को लगाऊंगी और इसको अच्छे से ग्लू गन से पेस्ट करते हुए इसको इसके चारों तरफ पेस्ट कर दूंगी। देखिए फर्स्ट लेयर को ही हमें ग्लू गन से पेस्ट करना होता है, बाकी की लेयर को हम पेस्ट नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा और उसके एंड पॉइंट को हम ग्लू गन से पेस्ट कर देंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर ब्राउन रोप ली है और उसको ब्लू रोप के एजेस से चिपकाते हुए मैं उसको स्टार्ट करूंगी और उसको इसी प्रकार मैं ग्लू गन से अच्छे से पेस्ट कर दूंगी। एक लेयर पेस्ट करने के बाद हमें बार बार ग्लू गन की का इस्तेमाल करने की आवश्यकता नहीं है। मैं इसको इसी प्रकार से देखिए राउंड राउंड टाइटली दबाते हुए नीचे की तरफ अच्छे से इसको लगा दूंगी। देखिए मैं इस ब्राउन रोप की पूरी लेयर को बिना ग्लू गन के ही राउंड राउंड इसके चारों तरफ लगा दूंगी।
और ये अच्छे से फिक्स हो जाती है, बिल्कुल भी नहीं हटती है। और जिसका एंड पॉइंट है, उसको मैं ग्लूगन से पेस्ट कर दूँगी। अब मैंने यहाँ पर देखिए ब्लू की लेयर ज़्यादा की है और ब्राउन रोप की लेयर को कम किया है, क्योंकि मुझे जो पैटर्न बनाना है वो ब्लू ज़्यादा लगानी है और ब्राउन को मैंने कम लगाया है। आप चाहें तो तीनों लेयर को इक्वल कर सकते हैं या आप चाहे उसी प्रकार से इनको लगा सकते हैं। मुझे यही पैटर्न बनाना था, इसलिए मैंने यही पैटर्न बनाया है। मैं इसको भी उसी प्रकार से फ़र्स्ट लेयर ग्लूगन से लगाकर बिना ग्लूगन से पेस्ट किए इसको चारों तरफ़ इसके लगा दूँगी, राउंड राउंड घुमाकर। तो देखिए इस प्रकार मेरी ये दोनों बास्केट बिल्कुल तैयार हो चुकी हैं बाहर से। अब मैं इसके ऊपर लगाऊँगी हैंडल। तो हैंडल बनाने के लिए मैं यहाँ पर लूँगी रोप, देखिए, और रोप की बना दूँगी चोटियाँ। जिस प्रकार से हम चोटी गूंथते हैं, उसी प्रकार से हम इस रोप की हम चोटी गूंथ लेंगे। दोनों बास्केट के मेजरमेंट के हिसाब से कि हमें दोनों बास्केट में कितने बड़े हैंडल लगाने हैं, उसी मेजरमेंट के हिसाब से आप इस प्रकार से चोटी गूंथ कर हैंडल रेडी कर लीजिए। मैंने यहाँ पर दोनों बास्केट के मेजरमेंट के हिसाब से कि मुझे कितने बड़े हैंडल लगाने हैं और किस तरीके से लगाने हैं, उसी प्रकार से मेजरमेंट करके मैंने यहाँ पर हैंडल बना लिए हैं। अब मैं इसको ग्लू गन की सहायता से अच्छे से पेस्ट कर दूँगी। यहाँ पर जो भी एक्स्ट्रा वायर वगैरह लग गई हैं ग्लू गन की, मैं उनको रिमूव कर दूँगी। तो देखिए, मैं बता रही हूँ कि मैं इस प्रकार से हैंडल लगाऊँगी। तो मैंने दोनों बास्केट के ऊपर हैंडल लगा दिए हैं और ये दिखने में कितनी ब्यूटीफुल लग रही है। अब इसके बॉटम पार्ट को कवर करने के लिए मैं एक कार्डबोर्ड पर सर्कल ड्रॉ करूँगी। जो हमने बास्केट रेडी की है, उसके बॉटम पार्ट के मेजरमेंट के हिसाब से एक सर्कल ड्रॉ कर लूँगी। दोनों बास्केट को अलग अलग मेजर कीजिए कार्डबोर्ड पर और सर्कल कट कीजिए। तो देखिए मैंने इस प्रकार से सर्कल ड्रॉ कर लिया है और मैं इसको कट कर दूँगी। मैं इस प्रकार से इसको कार्डबोर्ड को मैं रोप से कवर कर दूँगी राउंड टू राउंड। देखिए चारों तरफ़ से कवर करने के बाद मेरे दोनों बन चुके हैं। अब मैं इनको बास्केट के बॉटम पार्ट में लगा दूँगी और अब देखिए कितनी सुंदर लग रही है और फिनिशिंग के साथ हमारी बास्केट रेडी हो चुकी है। अब देखिए बिल्कुल इसमें कहीं से भी कपड़ा इधर उधर नहीं हो रहा है और ये बिल्कुल फिनिशिंग के साथ रेडी हो चुकी है। अब हम इनमें लगाएँगे प्लांटर। आप इसको चाहे इंडोर रखिए, चाहे आउटडोर रखिए, जहाँ भी रखोगे ये लगनी तो बहुत ही सुंदर है। वैसे तो बास्केट इंडोर बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है, सभी इंडोर ही लगाते हैं। अभी मेरे पास यही plant थे तो मैंने इनको लगा कर दिखा दिया है कि ये कैसे लग रहे हैं। आप देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही हैं।
सभी को हैप्पी Gardening, राधे राधे।